हाई दोस्तों कैसे आप तो अभी हम बात करेंगे अफ्टर रिजल्ट अल्ट्रा क्लिन पीर अभी आप देख सकते हुए मेरी स्कीन की उपर जो भी मेरे निशान थे वह काफी कम हो गया है और जो मेरे हलकी फुल की निशान थे वह काफी दीप तक प्लीन हो गया है और अभी बाए जाय कि कि थोड़ी सी स्कीन रेड हो गिये मेरी और जब मैं बाहर जाता हूं तब मैं मुश्राइजर लगाता ही हुँ ठीक है तो आप घर में रहते हो तब आप लगा सकते हो और बाहर जाते हैं धोपर तया सब्सक्ति कि यहां पर लापरवाई कि आप्लिवु की वी नापने सामने अप्गड़े रहें। तो हम उसको बता दिजाएगा की ठीक से वही जगा लगा यह जुक्ड़ा लगा रही हो एक्स्ट्रा पार्ट केमरने की वज़े से आपकी स्कीन एक्स्ट्रा स्कीन पील हो सकती तो इस बात का ध्यान रखेगा और स्कीन पील हो जाने के बाद आप अपने फेस को लगभग एक विक तक पानी से ही धोना है और जब आपकी स्कीन रिमू हो जाए तो आप मोश्राजर लगाए ताकि स्कीन में नमी बना रहे आप दो तिन चीजह यूज़ कर सकते हो रिगव्यालिस मौश्राजर या फिर एक टूप मिलता है या फिर आप कोकॉनट आइल यूज़ कर सकते हो या फिर एवियोन के आप से तो लास्ट में जो बताया है वह आप ना यूज़ करें तो ठीक है लेकिन अगर आपके पास बज़िट थोड़ा कम है तो आप यह दो आप्शन यूज़ कर सकते हैं लास्ट वारे अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो उस समय आप कमेंट कर सकते हो ताकि मैं आप कुछ मदद कर सको क्यों कि मैं दो तिन बार इसे यूज़ कर सका कर चुका हूँ अल्ट्रा क्लीन पील को जब मैंने फेस पर टीसे के निशान पढ़ गए थे उस समय मैंने अल्ट्रा क्लीन फिल शुरुवात से स्टार्ट कर दिया था अगर आपको कोई पावलम आता है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो और टीसे क्रॉस के बारे में भी आप जानकरी जान सकते हो अगर आप मुझे कमेंट करके बता दो कि कैसे यूज़ करना है कहा से खरीडना है और किस बात का हमें प्रिकॉशन करना होगा टीसे क्रॉस करने के पाद कि चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में अभी आप देख सकते हो कि कहा और कैसे और किस तरह से मेरे स्कीन पील हो गई है कि अच्छी के चलो बाई